Hello guys, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में एक नहीं, दो नहीं, बल्कि छह रेसिपीज़ ऐसी बताऊंगा मैं जो आप किसी भी फेस्टिवल में, कोई भी दिवाली हो, दशहरा हो, कोई भी फेस्टिवल हो, आप बहुत आसानी से इन बर्फ़ीज़ को बना के रेडी कर सकते हो। इसमें मैंने छः तरह की बर्फ़ी आपको बताया है कि जो कि घर में रखे सामान से बहुत आसानी से इसे बना के रेडी कर सकते हो। इसमें बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं चाहिए होंगी, बस सिर्फ एक एक रेसिपी में दो दो तीन तीन चीज़ें चाहिए होंगी बस। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बनाएंगे मिल्क पाउडर बर्फ़ी। बहुत इजी है। हमने यहाँ पे सबसे पहले बाउल लिया है एक, जिसके अंदर हम डालेंगे मिल्क पाउडर, क्योंकि ये कंप्लीट हम पूरा मिल्क पाउडर से बनाएंगे तो सबसे पहले हमने मिल्क पाउडर ही लिया है। अगर कप से बताऊं तो ये सवा कप के करीब है, ग्राम में बताऊं तो 200 ग्राम मिल्क पाउडर है। 200 ग्राम हमने मिल्क पाउडर लिया है। अब इसमें आपको पता होगा कि फ़ैट नहीं होता है, फ़ैट की बहुत कमी होती है मिल्क पाउडर में, ये पूरा ड्राई होता है, इसीलिए हम इसमें डालेंगे घी। घी हम डालेंगे मेल्ट करके, और जितना हमने मिल्क पाउडर लिया है उसका हाफ से भी थोड़ा सा कम डालना है, मतलब कि हम यहाँ पे 80 ml डालेंगे। 80 ml हमने घी को मेल्ट करके हल्का सा गुनगुना गर्म करके डाला है इसमें, और अच्छे से इसको हाथों से मिक्स करेंगे। या फिर हम इसे ऐसे भी देख सकते हैं, जब तक ये बिल्कुल मिक्स होके और जब बिल्कुल अच्छे से ये कंबाइन ना होने लग जाए, जैसे लड्डू जैसे ना बनने लग जाए, तब तक हमें इसमें घी डालना है। अगर कम ज़्यादा करना चाहें तो कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ये पूरा अच्छे से कंबाइन होने लग जाए तब तक हमें इसमें ऐसे घी डालना है। जब तक ये बिल्कुल अच्छे से ऐसे लड्डू जैसा ना बनने लग जाए तब तक घी डालना है। बस इसे ज़्यादा घी हम नहीं डालेंगे, बस इतना बहुत है। अब इसे हमने मिक्स कर लिया है, अभी बिल्कुल ये रेडी है अब बनाने के लिए, मिल्क पाउडर की बर्फ़ी बनाने के लिए। अब इसके अंदर हमें सिर्फ मीठा डालना है और बर्फ़ी बन के रेडी हो जाएगी। लेकिन हम मीठा ऐसे ही डायरेक्टली चीनी नहीं डाल सकते, तो हमें चाशनी बना के डालनी होगी। तो चाशनी हम बनाते हैं। चलिए, चाशनी बनाने के लिए एक पैन मैंने लिया है जो गैस पे रख दिया है। अब चीनी हलवाई वैसे डबल टेबल का यूज़ करते हैं, मतलब तीन गुना ज़्यादा भी यूज़ करते हैं जितना मिल्क पाउडर होता है, लेकिन मैंने यहाँ पे एक कप चीनी, मतलब कि 200 ग्राम चीनी और 100 ml पानी डाला है। जितना हमने मिल्क पाउडर यूज़ किया है उतना ही हमने डाला है, और जितना हमने चीनी यूज़ किया है उसका हाफ हमने पानी यहाँ पे यूज़ किया है। अब उसके बाद अच्छे से मिक्स करना है और इसे एक बार उबाल आने तक का हमें वेट करना है। जब ये एक बार अच्छे से उबल जाए तो एक मिनट हम और इसको उबालेंगे ताकि इसमें एक तार वाली चाशनी बन जाए। एक तार वाली चाशनी बनाना ज़रूरी है क्योंकि हमें बर्फ़ी को सेट करना है। थोड़ा सा डालेंगे केवड़ा वाटर या फिर रोज़ वाटर आपके पास हो, या फिर इलायची का पाउडर हो, जो भी आपके पास है, यहाँ पे एक टीस्पून के करीब डाल सकते हो। इलायची का पाउडर थोड़ा कम डालना, जो केवड़ा वाटर रोज़ वाटर है वो एक चम्मच आते हो। उसके बाद हम इसे अच्छे से उबालेंगे एक मिनट तक। एक मिनट जब ऐसे हो जाए तो उसके बाद चाशनी अपने आप ही थोड़ी सी गाढ़ी दिखाई देने लग जाएगी। तब ऐसे फिंगर से चेक करना है, हल्का सा इस तरह का तार बनना चाहिए, एक तार वाली चाशनी बननी चाहिए। तो इसका मतलब चाशनी हमारी बिल्कुल रेडी है।
तो अब हम क्या करेंगे, जो हमने मिल्क पाउडर और घी को मिक्स करके रखा है ना, वो हम इसके अंदर डाल देंगे। बिल्कुल अच्छे तरीके से डाल के मिक्स कर देना है। इसमें कोई गुठलियाँ और कोई लम्स वगैरह नहीं पड़ेंगे। बिल्कुल अच्छे से आसानी से ये मिक्स हो जाएगा। अगर इसमें घी की क्वांटिटी कम होगी या फिर घी आप नहीं ऐसे ही मिल्क पाउडर डाल देंगे तो फिर गुठलियाँ और लम्स वगैरह इसमें आ सकते हैं। तो इसीलिए आपने क्या करना, घी पहले मिक्स कर लेना मिल्क पाउडर में, फिर आपने इसे डालना है तो इसमें कोई लम्स और गुठलियाँ नहीं आएँगी। बिल्कुल आसानी से ये मिक्स हो जाएगा। गैस को तब तक ही ऑन कर रखना है जब तक कि हम इसको मिक्स कर रहे हैं। जब मिक्स हो जाए तो गैस बंद कर दें, क्योंकि तार वाली चाशनी तो ऑलरेडी बनी हुई है तो हमारी जो बर्फ़ी है वो ऑलरेडी सेट होने के लिए रेडी है। अगर आप इसे जल्दी सेट करना चाहते हैं तो आप एक दो मिनट और पका सकते हैं, मतलब कि एक आधे घंटे में सेट करना चाहते हैं तो। अभी ये जो बर्फ़ी हमारी, ये तीन से चार घंटे में हमारी बर्फ़ी सेट होगी। तो इसे गैस को मैंने बंद कर दिया ताकि हमारी बर्फ़ी सॉफ्ट रहे, बहुत ज़्यादा पक के हार्ड ना हो जाए और बहुत ज़्यादा ब्राउन ना हो जाए। जितना ज़्यादा पकाएँगे उतनी ज़्यादा ब्राउन हो जाएगा। तो इसीलिए जब हमारी चाशनी तार वाली थी तो इसीलिए हमने बंद कर दिया गैस को। तो अब हमें थोड़ा सा इलायची का पाउडर डालना है। स्टार्टिंग में हमने केवड़ा वाटर डाला था। अगर आपके पास नहीं है इलायची का पाउडर तो इसके या फिर केवड़ा वाटर स्किप कर सकते हैं, जो भी आपके पास है आप कोई भी चीज़ इसके अंदर डाल सकते हैं।
बहुत
सारे जगहों पे इसे आइसक्रीम बर्फ़ी भी बोला जाता है। तो आप इसमें क्या कर सकते हो कि वनीला जो पाउडर आता है, वनीला एसेंस या फिर वनीला पाउडर जो भी आपके पास है, वो एक चम्मच इस टाइम पे यहाँ पे डाल सकते हो, तो ये वनीला वाला फ्लेवर का बन जाएगा। अब हमने क्या किया, इसको बिल्कुल अच्छे से मिक्स करने के बाद थोड़ा सा इसको हम चेक करेंगे, क्योंकि मुझे तो पता है कि रेडी है, लेकिन जो नए लोग हैं उनको कैसे पता लगेगा कि ये रेडी है। चम्मच में मैंने थोड़ा सा निकाला है, इसको थोड़ा सा ऐसे फूंक मार के ठंडा करें और जब ये ठंडा हो जाए तो ऐसे अपने फिंगर में इसको पकड़ के देखें और ऐसे अपने फिंगर में थोड़ा सा इसको घुमा के देखें। अगर ये बिल्कुल अच्छे से आपके फिंगर में इस तरह से मूव रहा है और आपके हाथ में नहीं चिपक रहा तो इसका मतलब है कि ये बिल्कुल बर्फ़ी सेट होने के लिए रेडी है। अगर ये आपके हाथ में बिल्कुल चिपक रहा है, बहुत ज़्यादा चिपक चुका है अगर आपके हाथ में, तो फिर आपको इसे और पकाना पड़ेगा, तब ये सेट होने के लिए रेडी नहीं है। तो आप इसे और पका सकते हैं अगर आपके हाथ में चिपक रहा है तो। नहीं चिपक रहा तो इसका मतलब रेडी है। अब जैसे ही मैंने गैस को बंद कर रखा है तो ये बर्फ़ी का जो मिक्स है ये ठंडा होता जा रहा है। तो जैसे जैसे ठंडा हो रहा है ये काफ़ी ज़्यादा थिक होता जा रहा है, मतलब मतलब कि ये सेट होने वाली कंसिस्टेंसी में आने लग गया है।
मतलब ये।
तो अब इसे थोड़ा सा और ठंडा होने देते हैं, कहीं इसको हम पाँच मिनट के लिए पंखे के नीचे या फिर ऐसे ही रूम टेम्परेचर पर रखते हैं। तब तक हम क्या करेंगे, हम इस एक ट्रे रेडी करेंगे। कोई भी ट्रे ले सकते हो आप, केक टिन यूज़ कर सकते हो आप, घर की थाली वगैरह यूज़ कर सकते हो, कोई भी चीज़ आप ले सकते हो उसको फैलाने के लिए। थोड़ा सा लगाएं ऑयल।
ऑयल को अच्छे से चारों तरफ़ फैला दें ताकि जब हम इसके ऊपर बटर पेपर लगाएँ तो बिल्कुल आसानी से ये चिपक जाए। बटर पेपर वैसे लगाना ऑप्शनल है, आप डायरेक्टली ऐसे ही भी डाल सकते हैं, लेकिन बटर पेपर मैं इसलिए लगा रहा हूँ ताकि मैं इसके ऊपर थोड़ा सा ड्राई फ्रूट लगा के ड्राई फ्रूट को बर्फ़ी के ऊपर चिपका सकूँ मैं। तो मैंने यहाँ पे ड्राई फ्रूट ऐसे बटर पेपर के ऊपर ही ऐसे फैला दिया है। वैसे मिल्क पाउडर में इसी तरीके से ड्राई फ्रूट डाला जाता है, लेकिन अगर आप ऊपर से डालना चाहें तो आप बाद में भी डाल सकते हैं, ऊपर से भी डाल सकते हैं। अगर बटर पेपर नहीं है तब भी आप इसे सेट कर सकते हैं। तो ये देखिए, अब बिल्कुल सेट होने के बाद हमारी बर्फ़ी बिल्कुल ठंडी हो गई है। तो बिल्कुल रूम टेम्परेचर पे आने के बाद ये बिल्कुल इस तरह से हो जाएगा। अभी ये थोड़ा सा हल्का सा गुनगुना गर्म है, इसलिए अभी थोड़ा लिक्विडी टाइप लग रहा है, लेकिन ये ठंडा होता जा रहा है, ये बर्फ़ी बिल्कुल सेट हो जाएगी। तो हम इसको एक ट्रे में इसी तरीके से बिल्कुल अच्छे से फैला देंगे और एक ट्रे में धीरे धीरे करके हम ऊपर से इस तरह से डालेंगे। अब इसको डालने के बाद हल्का सा स्पैचुला में या किसी चम्मच में ऑयल लगा के इसको बिल्कुल अच्छे से स्मूथ और क्लीन कर देंगे बिल्कुल। ये देखिए इस तरह से। अब ये स्पैचुला में भी नहीं चिपक रहा, अगर मैं हाथ लगाऊं तो हाथ में भी नहीं चिपकेगा, क्योंकि अब ये बिल्कुल ठंडा हो चुका है। तो ठंडे होने के बाद अगर ये ना चिपके तो इसका मतलब है कि बर्फ़ी सेट होने के लिए रेडी है। अगर ये चिपक रहा है तो फिर इसका मतलब बर्फ़ी सेट नहीं होगी, तो उसे आप थोड़ा सा पैन में डाल के और पका सकते हो। ये देखिए अब इसे रख देंगे एक से दो घंटे के लिए, तीन घंटे जितने मर्जी आप टाइम के लिए रख सकते हो, लेकिन एक दो तीन घंटे के लिए कम से कम इसे ज़रूर रखें। आप चाहे तो इसे ओवरनाइट के बाद भी इसे कट कर सकते हो। बर्फ़ी बिल्कुल सेट है तो मैंने इसको ऐसे उल्टा कर दिया है और ये निकल के आ गया। बटर पेपर को हटाएंगे और इसके पीसेस हम छोटे छोटे बड़े बड़े जो भी साइज़ के पीसेस हम कट करना चाहेंगे वैसे हम इसको काट लेंगे। ये देखिए इसको मैंने पहले थोड़ा सा साइड से काट दिया है, इसका साइड में काट के निकाल दूंगा ताकि ये बिल्कुल क्लीन और परफेक्ट दिखे पीसेस इसके। ये देखिए कितना परफेक्ट लग रहा है और ये कितना वाइट और कितना सॉफ्ट है, आप यहाँ पे देख ही सकते हो। मैं आपको इसको मैश करके दिखाता हूँ। ये देखिए कितना सॉफ्ट है, कितना परफेक्ट है, एकदम मुंह में घुल जाने जैसा है। तो आप भी ऐसी ही बर्फ़ी अगर बनाना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और इस रेसिपी को कम्प्लीटली आप फॉलो करके बना सकते हो। और हाँ, जितनी भी हलवाई स्टाइल वाली रेसिपीज़ होती हैं वो सारी मैंने अपलोड कर दी है, तो आप चाहो तो मेरे चैनल पे बहुत सारी हलवाई की जितनी भी वीडियोस हैं वो आप देख सकते हो। सेकंड हम बनाएंगे बादाम बर्फ़ी या बादाम कतली भी बोलते हैं इसको। सबसे पहले हमें बादाम चाहिए होंगे। बादाम को हमें यहाँ पे भिगा के रखना होता है दो से तीन घंटे के लिए। तो मैंने यहाँ पे इसको दो घंटे पहले ही एक कप बादाम यानी कि 200 ग्राम बादाम को हमने भिगा दिया था। अभी ये बिल्कुल फूल चुके हैं, मतलब बादाम बिल्कुल भीग चुका है अच्छे से। इसी कप से एक कप बादाम हमने लिया था, तो आप कोई भी कटोरी सेट कर सकते हैं, उसी से आप सारा मेजरमेंट आप ले सकते हैं। अच्छा, बादाम का जो छिलका है उसको उतारना होता है, तो आप चाहो तो इस तरह से बादाम को भिगाने के बाद भी इसे ऐसे छिलका उतार सकते हो। बादाम के भीगने के बाद भी ये जो छिलका है वो बहुत आराम से उतर जाता है, लेकिन इससे थोड़ा सा टाइम लगेगा।
इससे आसान तरीका भी है। इससे आसान तरीका मैं आपको बताता हूँ कि आपने क्या करना है कि ये जो बादाम है इसको एक बार उबलते हुए पानी में डालना है। मतलब गैस पे एक पतीले में या पैन में पानी बॉईल करना है और जब पानी उबल जाए तो उसमें बादाम ये सारे डाल दें और फिर एक मिनट तक इसको ऐसे ही उबलने दें। एक मिनट के लिए ऐसे एक बार उबाल आ जाए, मतलब एक मिनट ऐसे उबल जाए, तब इसको बादाम को हमें निकाल लेना है और ये उसके बाद जो छिलका है वो अपने आप ही छोड़ देगा, मतलब कि बहुत ईजी हो जाएगा। देखिए मैंने इसको निकाल लिया है ऐसे थोड़ा सा बॉईल करके, इसे उबालना नहीं है, बस सिर्फ हल्का सा, सिर्फ इसका छिलका उतर जाए इसके लिए हमें इसे उबलते हुए पानी में एक बार डालना है, बस इसे बहुत ज़्यादा देर तक उबालना नहीं है। तो आप इसको क्या करेंगे, इस तरह से ऐसे दबाएंगे तो बिल्कुल आराम से इसका जो छिलका है वो निकल जाएगा। ये देखिए, बस इसको ऐसे प्रेस करना है। हलवाई की दुकानों पे हम लोग क्या करते हैं कि किसी भी कपड़े में डाल के या फिर किसी किसी भी चीज़ में डाल के उसको अच्छे से हाथों से रगड़ देते हैं तो जो इसका छिलका होता है वो अलग हो जाता है। तो आप भी ऐसे कर सकते हो, लेकिन हमारे पास बिल्कुल थोड़े से थे तो इसीलिए मैंने हाथ से बिल्कुल इसको अलग कर लिया है। अब इसको हम मिक्सी वाले जार में हम डालेंगे क्योंकि इसका हमें पेस्ट बनाना है। हलवाई क्या करते हैं कि इसको लच्छेदार बनाते हैं। हम यहाँ पे मिक्सी हमारे घर में होती है तो इसमें हमें दूध यूज़ करना होगा। तो मिक्सी में हम आधा कप दूध डाल देंगे और इसका एक बिल्कुल फाइनली पेस्ट बना के हम रेडी कर लेंगे। हलवाई दूध नहीं डालते हैं। हलवाई क्या करते हैं कि हलवाई के पास बड़े वाला मिक्सर होता है जो दूसरा जिसके अंदर अलग अलग शेप के हम उसको बादाम को पीस सकते हैं, दरदरा या बारीक, तो वो लच्छेदार बादाम को पीसते हैं, मतलब कि लच्छेदार बादाम लॉन्च बनाते हैं। तो उसको ऐसे मतलब ग्राइंड वाली मशीन होती है वहाँ पे, तो उसको लच्छा बना लेते हैं, मतलब कि वगैरह यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो हमने यहाँ पे घर के हिसाब से बनाया है तो इसमें फिर दूध यूज़ करना पड़ेगा थोड़ा सा, तो इसीलिए मैंने दूध यूज़ करके इस तरह का ऐसे पेस्ट बना के रेडी कर लिया है। अब दूध कम लगे तो आप और भी डाल सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद एक पैन में हम यहाँ पे डालेंगे थोड़ा सा घी, आधा छोटी चम्मच डालना है। घी डालने से ये थोड़ा पैन में चिपकेगा नहीं, बहुत ज़्यादा मतलब घी नहीं डालना है, थोड़ा सा डालना है। उसके बाद हम यहाँ पे जो बादाम हमने पीस के रखा है वो हम डाल देंगे। और जितना हमने बादाम यूज़ किया है, हलवाई बिल्कुल सेम क्वांटिटी यूज़ करते हैं चीनी। आप यहाँ पे चीनी का पाउडर डाल सकते हो। मैंने एक कप बादाम लिया था तो एक कप ही चीनी डाला है। ग्राम के हिसाब से 200 ग्राम बादाम है तो 150 ग्राम चीनी है, मतलब कि सेम क्वांटिटी आप डाल सकते हो, लेकिन मैंने थोड़ा सा कम डाला, मैंने 150 ग्राम ही चीनी का पाउडर डाला है। आप चाहो तो कम ज़्यादा कर सकते हो, मीठा आप अपने हिसाब से रख सकते हो। अगर आप घर में बना रहे हो तो हलवाई के मुकाबले में थोड़ा मीठा कम ही रखें। ये देखिए, अब इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। जैसे ही ये जो चीनी है और दूध है इसके अंदर वो अप होगा तो ये थोड़ा ऐसे लिक्विड ही हो जाएगा, मतलब ऐसे गीला गीला सा हो जाएगा, लिक्विड ही टाइप का। तो बस इसी को हमें सुखाना है जब तक ये बिल्कुल अच्छे से सूख ना जाए, इसका जो दूध है वो बिल्कुल अच्छे से सूख के ड्राई ना हो जाए, बिल्कुल एकदम पैन को छोड़ने ना लग जाए, तब तक हमें इसको पकाना है।
अच्छा, जब तक इसके अंदर पानी रहेगा, लिक्विड रहेगा, तब तक इस तरह से ऐसे बबल्स निकलेंगे इसके अंदर, तो आप समझ जाइए कि अभी ये गीला है। जब ये बिल्कुल बबल्स ख़त्म हो जाए तब इसका मतलब है कि ये ड्राई होना स्टार्ट हो गया है। ये देखिए अभी बबल्स काफ़ी ज़्यादा निकल रहे हैं, मतलब ये काफ़ी गीला है। बाकी बाद में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि इसे चेक कैसे करना है कि बादाम बर्फ़ी हमारी रेडी है या नहीं, कैसे चेक करना है वो भी मैं आपको आगे बताऊँगा। तो बस इसको करीब पाँच से छः मिनट के लिए इस तरह से मीडियम फ्लेम पर पकाना है। आप बीच बीच में हाई फ्लेम भी कर सकते हो, अगर ऐसा लगे कि हीट कम है तो हाई फ्लेम पे थोड़ा सा करके फिर से मीडियम कर लिया, ऐसे मतलब करके आप इसको जल्दी से सुखा सकते हो। आप इसको जितना ज़्यादा पकाएंगे इसका जो कलर है उतना ही ज़्यादा ब्राउन हो जाएगा। लेकिन अगर ब्राउन नहीं करना है तो आप दूध कम से कम यूज़ करें, क्योंकि अगर दूध ज़्यादा रहेगा, गीला ज़्यादा रहेगा तो उसको ज़्यादा टाइम तक पकाना होगा, तो इसीलिए यूज़ करें और बिल्कुल फाइन पेस्ट बना के रेडी कर लें। आप इसको बादाम को ड्राई पीस के पाउडर भी बना सकते हो, जैसे हम काजू कतली वगैरह पाउडर बना के बनाते हैं ना, लेकिन उससे फिर छिलका अलग नहीं होगा। तो बाकी आपकी मर्जी है, जैसे मर्जी आप इसको बना सकते हो। देखिए अब इसको जैसे जैसे मैं पकाते जा रहा हूँ, पाँच से छः मिनट जब इस तरह से हो जाएंगे पकाते हुए, तो ये देखिए बिल्कुल पैन को ये छोड़ने लग जाता है। ये देखिए बिल्कुल पैन को इसने छोड़ दिया है और ये बिल्कुल रेडी भी है। अभी इसको हमें चेक भी करना है कि कैसे पता लगेगा कि ये रेडी है। वैसे मुझे पता है बिल्कुल ये रेडी है। लास्ट में जब इस तरह से रेडी हो जाए, बिल्कुल पैन छोड़ने लग जाए, तब एक चम्मच इसमें हम बड़ा चम्मच घी डाल देंगे। घी आप स्किप भी कर सकते हो, पसंद है तो डाल भी सकते हो, ज़्यादा भी डाल सकते हो। जितना ज़्यादा घी रहेगा उतना ही बर्फ़ी सॉफ्ट रहेगी, मॉइस्ट रहेगी और लॉन्ग टाइम तक ख़राब नहीं होगी। तो इस तरह से घी डालने का फ़ायदा है। इसके अंदर आप केसर भी डाल सकते हो, हमने केसर नहीं डाला लेकिन आप डाल सकते हो। थोड़ा सा इलायची का पाउडर भी डाल सकते हो, मैंने यहाँ पे इलायची का पाउडर भी नहीं डाला। और उसके बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। जैसे हमने घी मिक्स किया, आप देख सकते हो ये बिल्कुल पैन को छोड़ रहा है और ये बिल्कुल स्पैचुला में भी नहीं चिपक रहा। अब इस टाइम पे गैस बंद करने के बाद हम ऐसे हाथ में थोड़ा सा उठा के चेक करेंगे। गर्म बहुत है, ध्यान से उठाना, थोड़ा सा प्लेट में निकाल के ठंडा कर लेना, फिर इसको ऐसे गोल गोल बना के देखना। अगर ये बिल्कुल अच्छे से गोल गोल बन रहा है तो इसका मतलब है कि ये बिल्कुल रेडी है सेट होने के लिए। हमारी बर्फ़ी बिल्कुल अच्छे से सेट हो जाएगी। देखिए ये बिल्कुल रेडी है, गोल गोल बन रहा है। अभी ये गर्म है फिर भी गोल गोल बन रहा है, तो इसका मतलब ये बिल्कुल अच्छे से सेट होने के लिए रेडी है बर्फ़ी। तो मैंने यहाँ पे इसको निकाल लिया है, थोड़ा सा इसको हम ठंडा करेंगे। बस अब मैं इसे फ़ैन के नीचे ले आया हूँ, नीचे थोड़ा सा इसको रख के हम ठंडा करेंगे और ऐसे बीच बीच में इसको हम चलाते रहेंगे। ऐसे चलाते रहेंगे तो जो चीनी है वो एक ही जगह पे स्टक नहीं होगा और बिल्कुल अच्छे से मिक्स रहेगा। उसके बाद हम क्या करेंगे, एक इस तरह की कोई बर्फ़ी वाली ट्रे लेंगे जिसके अंदर हम बर्फ़ी या कोई भी चीज़ आप ले सकते हो।
जैसे थाली या फिर कोई प्लेट वगैरह भी यूज़ कर सकते हो। जब ये बर्फ़ी इस तरह से ठंडा हो जाए, मतलब कि आप हाथ लगा सको है, मतलब कि गुनगुना गर्म है, तब इस ट्रे के अंदर आपने इस बर्फ़ी का जो मिक्स है बादाम लॉन्च, ये आपने इसके अंदर डालना है। अब इसको अच्छे से फैला देना है। बाकी आप इसको चाहो तो बेल भी सकते हो, जैसे काजू कतली का शेप हम कट करते हैं ना, इसको बेल के रोटी के शेप में आप इसको बेल लो, थिकनेस आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा करके और फिर कट कर सकते हैं। अब इसको फैलाने के बाद हम चार से पाँच घंटे के लिए रख देंगे इसको सेट होने के लिए। जब दो से तीन घंटे या चार घंटे हो जाए तो आप इसको ऐसे चेक करें, अगर ये बिल्कुल अच्छे से सेट है तो आप इसको कट कर ले। वैसे तो इसको ओवरनाइट लगता है सेट होने में, मतलब कि आप इसे पूरी रात के लिए रखें तो ज़्यादा अच्छे से बर्फ़ी ये सेट होगी हमारी बादाम लॉन्च। लेकिन मैंने यहाँ पे दो घंटे ही रखे हैं, दो से तीन घंटे, बहुत ज़्यादा नहीं रखा क्योंकि हमें यहाँ पे थोड़ा सा सॉफ्ट ही इसे चाहिए होगा, मतलब सॉफ्ट रखेंगे तो थोड़ा ज़्यादा रह, अच्छा रहेगा। तो इसीलिए मैं इसको फ्रिज में थोड़ी देर के लिए भी रखा था। उसके बाद हम इसको निकाल लेंगे और इसको इस तरह से पीसेस में जो भी शेप आपको पसंद हो ऐसे कट कर लेंगे। फ्रिज में अगर आप रखेंगे तो बर्फ़ी एक घंटे में ही सेट हो जाएगी। तो ये देखिए हमने इसको निकाल लिया है। अब इसको प्लेट में हम रख लेंगे और ये हमारी बादाम लॉन्च बिल्कुल रेडी है। ये देखिए ऐसे प्लेट में रख के आप इसके ऊपर चांदी का वर्क वगैरह भी लगा सकते हो। आप इसके ऊपर इस तरह से फ्लावर से या गार्निश कर सकते हो। मैंने रोज़ पेटल्स इसके ऊपर डाला है और थोड़े से बादाम वगैरह रखे हैं। बाकी इसको मैं तोड़ के दिखाऊं तो आप देख सकते हो कितना सॉफ्ट है, कितना परफेक्ट है। इसे अगर आप एक दिन पूरा रखेंगे तो ये बिल्कुल परफेक्ट नॉर्मल बर्फ़ी के शेप में बिल्कुल नॉर्मल बर्फ़ी की तरह हो जाएगा। ये देखिए। थर्ड हम बनाएंगे बहुत ही सस्ती सबकी फेवरेट मैदा बर्फ़ी। सबसे पहले हमें चाहिए होगा एक पैन और इस पैन में हम डालेंगे एक गिलास यानी कि एक कप दूध। एक कप आप डाल सकते हो, एक गिलास दूध डाल सकते हो, जितना भी आपको पसंद है आप डाल सकते हो, ज़्यादा भी कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद इस दूध को हमें उबालना है। जब तक उबालना है, जब तक कि ये बिल्कुल रबड़ी जैसा गाढ़ा ना हो जाए तब तक हमें उबालना है। चार से पाँच मिनट का टाइम लगेगा। चार से पाँच मिनट में ये इस तरह से गाढ़ा होना स्टार्ट हो जाएगा। ये देखिए बिल्कुल गाढ़ा होने लग गया है। हाई फ्लेम पे रखना है, कुछ भी अभी डालने की ज़रूरत नहीं है। अभी हमने इसके अंदर चीनी वगैरह कुछ भी नहीं डाला है, अभी ये सिर्फ दूध है। तो दूध को गाढ़ा कर लेंगे। देखो इस तरह से जब रबड़ी जैसा बन जाए तब हम गैस को बंद कर देंगे। देखिए बिल्कुल रबड़ी जैसा बन गया है, मतलब इससे ज़्यादा गाढ़ा करने की ज़रूरत नहीं है। बस अब हम गैस को कर देंगे बंद और तब तक हम पाँच मिनट के लिए इसको ठंडा करने के लिए रख देते हैं। तब तक हम बाकी का दूसरा काम कर लेते हैं। तो इसे थोड़ी देर के लिए ठंडा करने के लिए ऐसे रख देना है, बस ऐसे साइड में रख देना है। ठंडा करने की वैसे ज़रूरत नहीं है, जितना ठंडा हो गया उतना काफ़ी है। उसके बाद दूसरा कढ़ाई है या पैन, कोई भी चीज़ हम इसके ऊपर रखेंगे और यहाँ पे हमें चाहिए होगा एक कप मैदा। इस मैदे को हमें ड्राई ही इस तरह से कढ़ाई में डाल के ऐसे भूनना है। इसमें कोई भी घी वगैरह भी नहीं डालना है, कुछ भी नहीं डालना। स्टार्टिंग में सबसे पहले एक दो मिनट इस तरह से ड्राई भूनने से क्या होता है कि एक अच्छा सा स्मोकी फ्लेवर आ जाता है और ये थोड़ा सा दानेदार भी हो जाता है, मतलब ये जो मैदा है ये फाइन होता है काफ़ी ज़्यादा, तो बहुत ज़्यादा तो दानेदार नहीं होगा, लेकिन हाँ थोड़ा सा भूनने से टेस्ट थोड़ा बढ़ जाता है, अच्छा हो जाता है खाने में। उसके बाद दो तीन मिनट हमें इसको भूनना है। दो तीन मिनट के जब इसको भूनते हुए हो जाए तब इसके अंदर हम घी डालेंगे। यहाँ पे घी मैं कम यूज़ कर रहा हूँ, एक चौथाई कप घी का यूज़ कर रहा हूँ। एक चौथाई कप मतलब कि तीन से चार चम्मच के करीब आप डाल सकते हो। एक चौथाई कप अगर ग्राम में बताऊँ तो 50 से 60 ग्राम के बीच है। अब इसके बाद हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और जैसे जैसे हम इसको मिक्स करते जाएंगे, स्टार्टिंग में तो काफ़ी ज़्यादा सूखा लगेगा, लेकिन जैसे ये मिक्स होके थोड़ा सा भूनना स्टार्ट होगा तो ये घी छोड़ना स्टार्ट कर देगा। देखिए अभी क्या हुआ कि स्टार्टिंग में काफ़ी ज़्यादा सूखा लग रहा था, अभी धीरे धीरे ये थोड़ा सा लिक्विडी टाइप का होता जा रहा है। अब जैसे जैसे इसको भूनते जाएंगे ये बिल्कुल गीला होता जाएगा। अब इसे हमें अच्छे से भूनना है ताकि जो मैदे का कच्चापन है ये बिल्कुल ख़त्म हो जाए और इस तरह से जब तक ये गीला ना हो जाए, जब तक अच्छे से घी ना छोड़ दे। देखिए अब इसने घी छोड़ दिया है, मतलब कि अब इसके अंदर कच्चापन नहीं है, लेकिन फिर भी हम थोड़ा सा ब्राउन कर लेंगे ताकि बिल्कुल भी कच्चापन इसके अंदर ना रहे, मतलब कि खाने में मैदा मैदा ना लगे, इसीलिए इसको थोड़ा सा अच्छे से भूनना है, ब्राउन करना है। देखिए कलर आ चुका है, बिल्कुल हल्का सा ब्राउन किया है, बहुत ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करना है, नहीं तो जो बर्फ़ी है हमारी वाइट नहीं बनेगी। अभी ये थोड़ा सा भुन गया है, अभी बिल्कुल इसने घी भी छोड़ दिया है। तो अब हम इसके अंदर एक कप डालेंगे चीनी का पाउडर, चीनी का बूरा या फिर बूरा खांड भी आप इसके अंदर डाल सकते हो, गुड़ का पाउडर भी आप इसके अंदर डाल सकते हो अगर आपको चीनी नहीं पसंद तो। एक कप मैंने डाला है, अगर ग्राम में बताऊं तो ये डेढ़ सौ ग्राम है, मतलब कि वन फिफ्टी ग्राम है। अगर कम ज़्यादा कर लेंगे तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर कम करना चाहें तो मीठा कम पसंद है तो कम कर सकते हैं और ज़्यादा करना चाहे तो ज़्यादा है, कम से कम एक कप तो डालना ही है। उसके बाद ये देखिए यहाँ पे हम इसको थोड़ा सा चीनी के साथ इस तरह से भूनेंगे तो इससे थोड़ा सा कैरेमल वाला टेस्ट आता है, मतलब कि कैरेमलाइज होने लग जाती है जो चीनी हमारी है, तो उससे टेस्ट जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। अब थोड़ा सा इसको भूनने के बाद हम यहाँ पे जो रबड़ी हमने बना के रखी थी एक गिलास दूध का, वो हम इसके अंदर डाल देंगे। इससे क्या होगा, ये एकदम क्रीमी और मावा जैसा टेक्सचर देने के लिए हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं। लेकिन अगर आप इसको स्किप करना चाहें तो आप बिल्कुल स्किप कर सकते हैं, आप डायरेक्टली इसको मैदे से ही बना सकते हैं। आप चाहो तो दो तीन चम्मच बड़ा चम्मच मलाई डाल सकते हैं इसके अंदर, अगर आपके पास ये रबड़ी नहीं है तो, या फिर दूध नहीं है, रबड़ी नहीं है तो आप मलाई डाल सकते हैं, या फिर मिल्क पाउडर भी डाल के हलवाई बनाते हैं बहुत सारी जगहों पे। लेकिन अगर आप दूध डालेंगे या दूध का रबड़ी ऐसे बना के डालेंगे तो जो टेस्टी है वो बहुत ज़्यादा बनेगा, मतलब बहुत ज़्यादा टेस्ट आएगा इसका। अब देखिए इसको मिक्स करने के बाद हमें बहुत ज़्यादा इसको पकाने की ज़रूरत है। तुरंत ही जैसे ही हमने इसको मिक्स किया ये बिल्कुल सेट होने के लिए बर्फ़ी रेडी है। ये बर्फ़ी की तरह सेट होने के लिए बिल्कुल रेडी है। मतलब कि अगर हम इस टाइम पे अगर इसको सेट करने के लिए रख दें तो तीन से चार घंटे में हमारी बर्फ़ी सेट हो जाएगी बिल्कुल परफेक्ट। अगर आप चाहते हो कि हमारी बर्फ़ी थोड़ी जल्दी सेट हो जाए, फिर थोड़ा सा आप एक दो मिनट के लिए इसको पका लें, फिर जल्दी सेट हो जाएगी बर्फ़ी।
लेकिन अगर आप सॉफ्ट बर्फ़ी चाहते हैं तो आप इसको इसी टाइम पे सेट कर थोड़ा सा इलायची का पाउडर मैंने इसके अंदर डाला है, उसके बाद हम इसको मिक्स करेंगे और इससे ज़्यादा हम इसको नहीं पकाएँगे क्योंकि हमें बर्फ़ी को सॉफ्ट रखना है। बस चलिए चलते हैं, इसको थोड़ा सा ठंडा करेंगे। तब तक हम क्या करेंगे, एक कोई भी इस तरह का ट्रे लेंगे जिसके अंदर बटर पेपर वगैरह लगा देंगे और इस तरह का केक टिन हो आपके पास तो अच्छी बात है, इसके अंदर आप बटर पेपर लगा के इस तरह से बर्फ़ी का जो मिक्स है वो हम फैला देंगे। बर्फ़ी को थोड़ा सा ठंडा करना है, बहुत ज़्यादा ठंडा करने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे आप गरम गरम भी डाल देंगे तब भी सेट हो जाएगी बर्फ़ी हमारी। ये देखिए बिल्कुल अच्छे से इसको हमने फ्लैट कर दिया है और इससे जो हमने रबड़ी डाली है ना, रबड़ी की वजह से इसका एक अच्छा सा वाइट कलर भी आएगा। तो ये देखिए अब इसको सेट करने के बाद ऊपर सा ड्राई फ्रूट डालेंगे और ड्राई फ्रूट थोड़ा सा उससे ऊपर से दबा देंगे ताकि ड्राई फ्रूट अच्छे से चिपक जाए और फिर तीन से चार घंटे के लिए इसको हम रख देंगे। आप चाहो तो एक घंटे के लिए फ्रिज में भी रख सकते हो अगर आप जल्दी सेट करना चाहते हो तो, लेकिन कम से कम तीन चार घंटे रखना पड़ेगा अगर आप रूम रखेंगे तो। ये देखिए तीन से चार घंटे के बाद हमारी बर्फ़ी बिल्कुल सेट है। अब हम इसको कट करेंगे। इसको निकालने के लिए बस सिंपली आपने बटर पेपर को ऐसे पकड़ के खींच लेना है और ये बिल्कुल आसानी से निकल के आ जाएगा। देखिए बस इस तरह से सिंपल तरीके से आपने बटर पेपर को पकड़ के खींच लेना है और ये बिल्कुल आसानी से निकल के बाहर आ जाएगा। मैं इसको उल्टा इसलिए नहीं कर रहा हूँ ताकि जो ऊपर से ड्राई फ्रूट है वो निकल ना जाए, बहुत ज़्यादा वैसे तो चिपक चुका है तो थोड़ा बहुत ड्राई फ्रूट ऊपर से निकल ना जाए, तो इसीलिए मैं इसको उल्टा नहीं कर रहा हूँ, बस ऐसे ही मैंने बटर पेपर निकाल दिया है। उसके बाद इसको हम पीसेस में कट करेंगे। पीसेस में कट करने के लिए आप चाहो तो साइड जो इसका है वो काट के निकाल सकते हो, लेकिन अगर आपको कोई शेप वगैरह से कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्लीन पीसेस वगैरह बनाने हैं, तब आप इसको निकालें साइड को, नहीं तो आप ऐसे ही कट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैंने यहाँ पे साइड को थोड़ा थोड़ा काट के निकाल दिया है और इसको इस तरह से हम कट कर लेंगे। आप चाहो तो स्क्वायर शेप में कट कर सकते हो या फिर नॉर्मल जैसे बर्फ़ी आप ट्रायंगल वाली, काजू कतली वाली या जो भी बर्फ़ी देखते हो आप मार्केट में, वैसे किसी भी शेप में आप इसको कट कर सकते हो। थोड़ा सा लंबा रख सकते हो, थोड़ा सा पतला मोटा, जो जो भी थिकनेस वगैरह आप रखना चाहो वैसे रख सकते हो। मतलब कि आपकी मर्जी है, जैसे भी आप इसके पीसेस बनाना चाहे वैसे आप बना सकते हैं। मैंने नॉर्मली बस स्क्वायर पीस में इसको कट किया है, जैसे हम हलवाई की दुकानों पे कट करते हैं स्क्वायर शेप में, वैसे ही कट कर लिया है। बाकी आपको जो भी अच्छा लगे आप ऐसे कर सकते हो। फोर्थ रेसिपी हम बनाएँगे गुड़ और ड्राई फ्रूट से भरी कोकोनट बर्फी। चलिए फिर बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या करना है, हमें यहाँ पे एक कप डेसिकेटेड वाला कोकोनट पाउडर चाहिए होगा और इसे हमें मिक्सी में डालना है। ये देखिए मिक्सी वाला जो जार है वो इसके अंदर हमें डाल देना है और उसके बाद इसके अंदर हम थोड़े से ड्राई फ्रूट वगैरह भी डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने थोड़े से काजू लिया है, काजू या बादाम जो मर्जी आप डालना चाहे डाल सकते हैं या दोनों डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे काजू 50 ग्राम के करीब लिया है और 50 ग्राम ही यहाँ पे हमने जो मगज बीज होता है शीड्स वाटरमेलन सीड्स, वो मैंने यहाँ पे लिया है 50 ग्राम। दोनों को अच्छे से डालने के बाद इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेना है। आप इसके अंदर कोई और चीज़ भी डाल सकते हो या फिर कोई चीज़ आपके पास नहीं है तो स्किप भी कर सकते हो। ये देखिए, अब इसको हमने पीस के एक बार निकाल लिया है बाउल में। इसे छानने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमें इसको दरदरा ही रखना है और ऐसे ही हमें एक दानेदार वाला टेक्सचर रखना है, तो इसलिए छानने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपके पास कोई मोटी वाली छाननी हो तो छान भी सकते। ये देखिए, अब इसको पीस के हमने रेडी कर लिया है, साइड में रखते हैं इसको। अब एक यहाँ पे कढ़ाई लिया है जिसके अंदर हमें चाहिए एक गिलास, यानी कि एक कप दूध चाहिए होगा हमें। एक गिलास दूध ले सकते हैं या फिर एक कप दूध ले सकते हैं। यहाँ पे नॉर्मली वही वाला दूध है जो आपके सभी के घरों में आता है। उसके बाद हमें यहाँ पे चाहिए होगा आधा कप गुड़। मैंने गुड़ का यूज़ किया है, आप चाहो तो नॉर्मल वाला जो गुड़ होता है उसको कद्दूकस करके इसके अंदर डाल सकते हो। आप चाहो तो चीनी भी इसके अंदर डाल सकते हो, चीनी भी डाल सकते हो तो आधा कप चीनी या फिर आधा कप गुड़ डाल सकते हो। दोनों में से आप चाहो दोनों मिक्स करके भी डाल सकते हो। बस इसको एक बार अच्छे से मिक्स करना है, इसको ना तो उबालना है ना तो कुछ करना है, बस सिर्फ गुड़ को मेल्ट करना है। तो हमारा जो गुड़ है बिल्कुल अच्छे से मेल्ट हो जाएगा। और उसके बाद दूसरा पैन हम यहाँ पे एक रखेंगे और इसके अंदर जो हमने पाउडर पीस के रखा है ना, वो पाउडर हम इसके अंदर डालेंगे और थोड़ा सा इसको हम रोस्ट करेंगे, मतलब कि थोड़ा सा भूनेंगे। ये थोड़ा सा टेस्ट बढ़ाने के लिए ऐसा किया जाता है। वैसे अगर आप इसे नहीं भी भूनेंगे तब भी हमारी बर्फ़ी बन जाएगी, लेकिन इससे थोड़ा हमारी बर्फ़ी टेस्टी बनेगी, तो इसीलिए थोड़ा सा इसको भून लेंगे, क्योंकि काजू है, मगज है इसके अंदर और कोकोनट है, थोड़ा सा हल्का सा सुनहरा कलर आने तक का हमें इसको भून लेना है। आप इसके अंदर चाहो तो मिल्क पाउडर भी मिक्स कर सकते हो या फिर तिल का पाउडर भी मार्केट में आता है तो वो भी आप यूज़ कर सकते हो, या फिर तिल को भी ऐसे ही आप डाल सकते हो बिना ग्राइंड किए। मतलब कोई भी चेंजेस इसके अंदर आप करना चाहेंगे तो हो जाएगा। अगर आपके पास कोई चीज़ नहीं है, कोई चीज़ चेंज करना है तो आप कर सकते हैं। अच्छे से भूनना है दो तीन मिनट तक, जब तक कि इस तरह से हल्का सा कलर ब्राउन ना हो जाए तब तक भूनना है। अब इसको साइड करेंगे और ये जो दूध है इसको हम यहाँ पे रखेंगे। और गुड़ तो हमने डाल दिया तो चीनी वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि गुड़ काफ़ी मीठा होता है। अब उसके बाद ये जो पाउडर है सारा वो हम इसके अंदर डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करके इसको हम पकाएंगे तीन से चार मिनट तक। तीन से चार मिनट जब तक कि ये बिल्कुल सेट होने के लिए बर्फ़ी की तरह रेडी ना हो जाए तब तक हमें इसको पकाना है। इसमें हमने कोई घी वगैरह का यूज़ नहीं किया, लेकिन अगर आप चाहें तो एक चम्मच घी इसके अंदर डाल सकते हैं, थोड़ा सा अच्छा टेस्ट के लिए या टेस्ट बढ़ाने के लिए डाला जाता है। अच्छे से पहले इसको हम पका लेते हैं, फिर लास्ट में देखेंगे अगर घी ज़रूरत लगेगी तो हम डाल देंगे इसके अंदर। ये देखिए, अब इसको हम जैसे जैसे मिक्स करते जाएंगे ये गाढ़ा होता जाए, बिल्कुल ये एकदम डो की तरह बन जाएगा। मतलब कि इसे हमें गाढ़ा ही करना है और बिल्कुल जैसे बर्फ़ी सेट होने वाली होती है ना वैसे हमें इसको करना है। तो ज़्यादा टाइम तो नहीं लगेगा, बस सिर्फ दो तीन मिनट आप इसको पकाएंगे। अभी दो मिनट ही मुझे हुए हैं इसको पकाते हुए और दो मिनट में ये कितना गाढ़ा हो चुका है, क्योंकि जो कोकोनट है वो काफ़ी सारा जो दूध का पानी है वो अब्जॉर्ब कर लेता है, इसके अंदर अपने अंदर सोक कर लेता है, तो इसीलिए ये बहुत जल्दी थिक हो जाता है, बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं पड़ती और बहुत ही जल्दी बर्फ़ी बन के रेडी हो जाती है, मतलब कि इंस्टेंट बर्फ़ी है ये। ये देखिए, अब इसको मैंने तीन से चार मिनट के लिए पका लिया है। तीन से चार मिनट में इस तरह से टाइट हो जाता है, बिल्कुल इस तरह से देखिए कितना परफेक्ट लग रहा है ना, एकदम टाइट हो चुका है। थोड़ा सा इलायची का पाउडर इसके अंदर डालेंगे और थोड़ा सा चाहे तो घी इसके अंदर डाल सकते हैं। अगर आपको नहीं पसंद तो आप स्किप भी कर सकते हो। एक चम्मच यहाँ पे घी हमने डाला है, थोड़ा सा मॉइस्ट रखने के लिए, बर्फ़ी को सॉफ्ट रखने के लिए और थोड़ा अच्छा टेस्ट के लिए, ताकि हमारी बर्फ़ी जो है लॉन्ग टाइम तक ख़राब भी ना हो, इसीलिए यहाँ पे घी डाला है। अच्छे से मिक्स करेंगे और ये बर्फ़ी अब सेट होने के लिए रेडी है, तो इसीलिए मैंने अब गैस को बंद कर दिया है। अब गैस को बिल्कुल बंद कर दिया है। अब हम चलते हैं इसको बर्फ़ी को सेट करते हैं किसी भी ट्रे में या किसी थाली में, कोई भी चीज़ आप यूज़ कर सकते हो जो भी आपके पास हो इसको सेट करने के लिए। बर्फ़ी वाली ट्रे थोड़ा सा ठंडा हैं इसको, तब तक के लिए हम क्या करेंगे, इस तरह का कोई केक टिन हो आपके पास, कोई थाली हो, कोई कोई भी चीज़ हो, उसके अंदर बटर पेपर लगा लेना है और अच्छे से ऑयल लगा देना है। बस इसके अंदर ये जो मिक्स है वो डाल देना है और अपने हाथों से अच्छे से इसको प्रेस कर देना है या फिर स्पैचुला से आप इसको प्रेस कर सकते हो। और अच्छे से सेट करने के लिए इसको, मतलब कि सेट होने के लिए एक दो घंटे के लिए हमें इसको रख देना है। दो घंटे में ये इजीली सेट हो जाएगा। इसके अंदर कोई और ड्राई फ्रूट वगैरह भी डालना चाहें तो आप डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे अभी फ़िलहाल के लिए नहीं डाला, बाद में देखेंगे जब इसकी हम कटिंग करेंगे तो। अभी दो घंटे के लिए हम रख देते हैं इसको। तो दो घंटे के बाद हम इसकी कटिंग करेंगे। दो घंटे के बाद हमारी बर्फ़ी बिल्कुल सेट है। अब इसको हम निकाल लेंगे। आप चाहो तो इसको ऐसे ही उल्टा करेंगे और ये बिल्कुल आराम से निकल के आ जाएगा, क्योंकि बटर पेपर तो अंदर लगा हुआ था तो ईजिली निकल के आ जाता है। ये देखिए बटर पेपर भी हटा लेते हैं और ये देखिए कितना परफेक्ट बर्फ़ी बनके रेडी है। इसकी कटिंग बहुत इजी है, जो जो मर्जी शेप में आपको अच्छा लगे वैसे आप इसकी कटिंग कर सकते हैं। आप चाहो तो ट्रायंगल में, स्क्वायर में या फिर जैसे मर्जी आप इसकी कटिंग कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे बस स्क्वायर में इस तरह से पीसेस को कट कर लिया है, जैसे भी आपको अच्छा लगे वैसे कट कर लेना है। मैंने यहाँ पे बिल्कुल नॉर्मल रखा है, बिल्कुल नॉर्मल वे में मैं इसको कट कर रहा हूँ, बिल्कुल सिंपल तरीके से। ये देखिए दोस्तों, वैसे तो सबसे आसान रेसिपीज़ हलवाई वाली मेरे चैनल पे सभी बहुत सारी तरह की अपलोड है, लेकिन बहुत सारे रेसिपीज़ ऐसे हैं कि ना नहीं भी अपलोड है और मेरे दिमाग में भी ऐसे नहीं आ रहा कि मैं क्या बनाऊं। तो आप लोग मुझे कमेंट करके बताइए कि बनाना क्या है और आपको क्या-क्या देखना पसंद है इस चैनल पे, कौन-कौन सी मिठाइयाँ मैं अपलोड करूँ तो वो आप देखना चाहेंगे। तो आप मुझे कमेंट करके सारी मिठाइयों के नाम बताइए ताकि मैं जल्दी से जल्दी सारी मिठाइयों के वीडियोस अपलोड कर सकूं। देखिए हमने इसको निकाल के रख लिया है एक प्लेट में और इसको मैं तोड़ के दिखाऊं तो आप देख सकते हो कितना सॉफ्ट और कितना परफेक्ट एकदम मॉइस्ट बर्फ़ी है, मुंह में घुल जाने वाली बर्फ़ी है। इसके अंदर आप मावा भी डाल सकते हो। इसके अंदर हमने मावा का यूज़ नहीं किया है, सिर्फ काजू और मगज और सिर्फ कोकोनट है, ये तीन चीज़ें हैं। अब इसको सजाने के लिए आप चाहो तो यहाँ पे मगज लगा सकते हो इसके ऊपर से, चाहे ड्राई फ्रूट लगा सकते हो, जो भी आपको अच्छा लगे आप लगा सकते हो। तो फिफ्थ रेसिपी हम बनाएँगे मलाई नारियल पाक रेसिपी, बहुत ईजी है। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं बनाना। सबसे पहले हमें चाहिए होगा दूध। यहाँ पे दूध मैंने आधा लीटर लिया है, मतलब कि कप से बताऊँ तो दो कप दूध यहाँ पे मैंने यूज़ किया है। दो कप दूध ये नॉर्मल वही दूध है जो आप सभी के घरों में आता है, बफेलो मिल्क वही, चाहे पैकेट वाला हो चाहे कुछ भी हो, वो आप कोई भी दूध हो आपने ले लेना आधा लीटर। उसके बाद आधा कप चीनी इसके अंदर हम डालेंगे, 100 से 20 ग्राम के करीब है, मतलब हंड्रेड, हंड्रेड एंड ट्वेंटी ग्राम आपने यहाँ पे चीनी डालना है। कम ज़्यादा कर सकते हो अगर आपको मीठा कम ज़्यादा रखना है तो, अगर आप नॉर्मल मीठा रखना चाहते हो तो आधा कप तो कम से कम डालना ही डालना है। उसके बाद हमें इस दूध को लगातार चलाते रहना है। जब हमारा दूध बिल्कुल इस तरह से उबल जाए तब इसके अंदर हमें डालना है एक कप नारियल। आप पाउडर यूज़ कर सकते हो, इस तरह से आप देखो डेसिकेटेड वाला जो मार्केट में आता है वो यूज़ कर सकते हो, या फिर फ्रेश वाला जो आता है वो आप उसका काला वाला छिलका निकाल के मिक्सी में पीस के आप वो डाल सकते हो, या फिर जो ऐसे सूखा हुआ नारियल आता है उसका भी काला छिलका आप निकाल के अच्छे से कद्दूकस करके वो भी आप इस तरह से यूज़ कर सकते हो। जो फ्रेश वाला नारियल है, जैसे नारियल मिलता है, तो वो वाला अगर आप यूज़ करना चाहें तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। उसका बस काला वाला छिलका हटाना है मिक्सी में या फिर कद्दूकस से उसको ग्राइंड करके बिल्कुल अच्छे से फाइन करके उसको इसके अंदर डाल देना है। मैंने यहाँ पे एक कप डाला है नारियल जो डेसिकेटेड वाला है, इसके अंदर पानी नहीं होता, मॉइस्चर नहीं होता। बाकी आप अगर ताज़ा वाला डालेंगे तो उसके अंदर पानी रहेगा, लेकिन वो ज़्यादा टेस्टी रहेगा। ये बहुत सिंपल सा तरीका है, क्योंकि हलवाई ताज़ा नारियल ज़्यादातर यूज़ नहीं करते, वो ज़्यादातर यही कोकोनट डेसिकेटेड वाला ही यूज़ करते हैं। तो इसीलिए मैं आपको इसी से बता रहा हूँ, क्योंकि ये ईजिली मार्केट में अवेलेबल होता है और सभी को मिल जाता है इसीलिए। उसके बाद हमें इसको चलाते रहना है लगातार तीन से चार मिनट तक। जब इसको हम ऐसे चलाएंगे तो ये एकदम से इस तरह से गाढ़ा हो जाएगा। जब तक कि ये बिल्कुल गाढ़ा होके अच्छे से डो जैसा ना बन जाए तब तक हमें इसको लो फ्लेम पे ऐसे ही पकाना है। अब उसके बाद इसके अंदर हम डालेंगे मलाई, क्योंकि ये मलाई नारियल बर्फ़ी है तो यहाँ पे आप नॉर्मली मलाई होती है, आप उसे एक कटोरी में निकाल ले तो दो से तीन चम्मच के करीब आप इसके अंदर डाल सकते हैं टेबल स्पून से। अगर आपके पास ये नहीं है तो आपके पास फ्रेश क्रीम होगा जो अमूल का आता है, या फिर आपके पास मिल्क पाउडर होगा तो आप वो भी इसके अंदर यूज़ कर सकते हैं, तीन से चार चम्मच। अगर आप यहाँ पे घी नहीं डालना चाहते तो घी स्किप कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे एक चम्मच घी डाल दिया है, घी से थोड़ा अच्छा टेस्ट आएगा। और ये जो मलाई डाला है ना, ये भी पकाने के बाद घी ही बन जाता है, लेकिन हम इसको ज़्यादा नहीं पकाएंगे ताकि जो क्रीमी वाला टेस्ट है वो इसके अंदर रहेगा। ये देखिए, अब इसको ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमें बर्फ़ी को सॉफ्ट ही रखना है। तो ये इस टाइम पे बिल्कुल सेट होने के लिए बर्फ़ी रेडी है। और जो कोकोनट बर्फ़ी होती है ये सेट भी बहुत जल्दी हो जाती है, क्योंकि इसका जो एक्स्ट्रा पानी है वो कोकोनट अपने आप ही सोक कर लेता है, लेकिन जो ताज़ा नारियल होता है ना, उसको आपको थोड़ा ज़्यादा पकाना होगा ताकि इसे सेट होने के लिए रेडी हो सके। और उसके बाद इलायची का पाउडर थोड़ा सा इसके अंदर हम डाल देंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। अभी बिल्कुल लो फ्लेम पे गैस को मैंने कर रखा है, लेकिन अब इस टाइम पे हम इसको बंद कर सकते हैं गैस को, क्योंकि अभी ये बिल्कुल सेट होने के लिए रेडी है। इतना ही हमें इसको पकाना है, इससे ज़्यादा हमें गाढ़ा नहीं करना है। इसको डो जैसा बनने लग जाए इस तरह से, तब आपने गैस को बंद कर देना है। जितना सॉफ्ट आपको बर्फ़ी को रखना है उतना ही आप इसको लिक्विड यानी कि गीला रखें। अगर आपको थोड़ा टाइट रखना है बर्फ़ी को, अगर आप जल्दी सेट करना चाहते हैं तो आप थोड़ा सा और इसको पका सकते हैं ताकि ये जल्दी सेट हो जाए। उसके बाद देखिए अब ये बिल्कुल रेडी है, तो मैंने यहाँ पे गैस से हटा दिया है। अब थोड़ा सा पंखे के नीचे रख के इसको हम ठंडा करेंगे। थोड़ा सा ठंडा करना नहीं, बस बहुत ज़्यादा नहीं, बस यहाँ पे चार से पाँच मिनट के लिए मैंने पंखे के नीचे रख के इसे चलाया तो थोड़ा सा ये ठंडा हो जाएगा। अब इसके बाद हम इसको किसी भी ट्रे में या किसी भी थाली में जो भी आपके पास है उसको ऑयल से ग्रीस कर लेना है। कोई बर्फ़ी वाली ट्रे यूज़ कर सकते हो, कोई थाली या केक टिन हो या फिर कोई प्लेट वगैरह भी यूज़ कर सकते हो इस तरह से। तो मैंने थाली में इसको निकाल लिया है। अब अच्छे से इसको हम फैला देंगे बिल्कुल अच्छे से, जैसे जैसे भी आप फैलाना चाहे इसको, जो भी वगैरह में। तो मैंने यहाँ पे इसको फैला दिया है बिल्कुल अच्छे से। अब हमें दो तीन घंटे के लिए इसको सेट होने के लिए रख देना है, क्योंकि बर्फ़ी जो है वो सॉफ्ट रखनी है हमें, तो इसीलिए हम यहाँ पे दो तीन घंटे कम से कम रखेंगे, क्योंकि सॉफ्ट है बर्फ़ी तो दो तीन घंटे के तो लगेंगे ही सेट होने में। तो करीब दो से ढाई घंटे के बाद मैं आपको दिखा रहा हूँ, तो बर्फ़ी हमारी बिल्कुल सेट है और बिल्कुल सॉफ्ट भी है, मतलब कि इसे आप दो दिन बाद भी कट करेंगे ना तब भी इतना ही सॉफ्ट रहने वाली है बर्फ़ी। ये देखिए अब इसको हम कट कर लेंगे पीसेस में, जो भी साइज़ के या जो भी शेप के पीस आप इसके कट करना चाहे वैसे आप इसको जैसे मर्जी कट कर सकते हैं, ट्रायंगल में या फिर स्क्वायर शेप, डायमंड कट में, इस तरह से जैसे भी आपको कट करना है वैसे आप कट कर सकते हो। मैंने थोड़ा सा जो इसका डायमंड कट है वो पीस रखा है, बाकी इसके ऊपर थोड़े से मैंने ड्राई फ्रूट डाल दिए, कटे हुए पिस्ता और बादाम इसके ऊपर से डाल दिया है। आप चाहो तो चांदी का वर्क भी इसके ऊपर लगा सकते हो, थोड़ा और अच्छी बर्फ़ी दिखाने के लिए, थोड़ा और अच्छे से इसको लुक देने के लिए। तो अगर लगाना चाहे तो लगा सकते हैं ना, तो स्किप कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे इसको ऐसे निकाल लिया है, उसके बाद मैं आपको तोड़ के दिखाऊं तो देखिए कितना परफेक्ट है, बिल्कुल सॉफ्ट है, बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाली बर्फी है। तो लास्ट में हम बनाएंगे बेसन और आटे की टेस्टी बर्फी। चलिए फिर बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पे एक कढ़ाई रखा है गैस पे और इसके अंदर हम एक कप डालेंगे सबसे पहले बेसन। बेसन आप कोई भी ले सकते हो, बारीक या मोटा जो भी आपके पास है। यहाँ पे हम पहले इसको ड्राई भूनेंगे, मतलब कि थोड़ा सा इसको हम बिना घी के भूनेंगे, मतलब कोई घी वगैरह नहीं डालेंगे। घी डालेंगे लेकिन अभी थोड़ी देर में, पहले हम इसको ड्राई थोड़ा सा भून लेंगे एक मिनट के लिए। बस एक मिनट के लिए इसको ऐसे थोड़ा सा भूनने से क्या होता है कि एक अच्छा सा फ्लेवर इसके अंदर आ जाता है, स्मोकी टाइप का, और थोड़ा सा ये दानेदार हो जाता है। उसके बाद हम यहाँ पे थोड़ा सा आटा डालेंगे। जितना हमने बेसन डाला है उसका हाफ आटा हम डालेंगे, मतलब ज़्यादा नहीं डालेंगे, बेसन को ज़्यादा रहने देंगे और उसका हाफ हम गेहूं का आटा जो नॉर्मल आप घर में रोटी बनाने के लिए यूज़ करते हैं ना, वो हम डालेंगे इसके अंदर। तो बस डाल के इसको भी साथ में ही हमें भून लेना है, थोड़ा सा भूनना है, हल्का सा जैसे ही गोल्डन ब्राउन होना स्टार्ट हो जाए, मतलब इतना भूनना है कि एक दो मिनट भून ले बस, उसके बाद हल्का सा कलर चेंज होने लग जाएगा। उसके बाद हम इसके अंदर घी डालेंगे। अगर इस तरह से हम भून के घी डालते हैं बाद में तो क्या होता है कि घी कम यूज़ होता है या हम कम घी डाल सकते हैं उसके अंदर। स्टार्टिंग में अगर घी डालते हैं तो ज़्यादा घी का यूज़ होता है। तो यहाँ पे जो घी मैं यूज़ कर रहा हूँ ये मैंने उतना यूज़ किया है जितना हमने बेसन डाला है। तीन चौथाई कप के करीब मैंने डाला है, 200 ग्राम है ये। तो 200 ग्राम या 180 ग्राम आप या फिर 150 ग्राम कम ज़्यादा करके घी आप डाल सकते हो। मैंने यहाँ पे 180 ग्राम के करीब यहाँ पे घी डाला है। 180 ग्राम घी डाल के अच्छे से इसको मिक्स करना है। और ये देखिए एकदम से मिक्स हो गया और ये आटा और बेसन को भुने हुए की वजह से इसने तुरंत ही घी छोड़ दिया है, मतलब कि ये तुरंत ही घी छोड़ना स्टार्ट कर देगा। अब हल्का सा हमें इसको करना है, मतलब कि इसका घी के साथ भी हमें भूनना ज़रूरी है। तो मतलब कि गोल्डन ब्राउन इसको करना है जब तक कि ये बिल्कुल इस तरह से ब्राउन ना होने लग जाए अच्छे से, तीन से चार मिनट तक, तब तक इसको आपने भूनना है इस तरह से, जब तक ये ब्राउन ना हो जाए तब तक। ये देखिए, क्योंकि टेस्ट जो है वो ब्राउन करके ही आएगा। अगर हम इसको बहुत ज़्यादा लाइट कलर रखते हैं या फिर कम भूनते हैं तो उतना ज़्यादा टेस्ट नहीं आता जितना बिल्कुल अच्छे से भूनने से आता है। तो इसीलिए मैं यहाँ पे बिल्कुल अच्छे से इसको भून दिया। अब इसको साइड में हम करेंगे और एक दूसरा पैन हम रखेंगे यहाँ पे और चीनी हम यूज़ करेंगे 200 ग्राम, मतलब कि एक कप चीनी आधा कप पानी डाल के एक चाशनी बना के हम रेडी करेंगे। एक कप चीनी आधा कप पानी डाल दिया है। अब इसको चलाते रहेंगे और इसको उबालेंगे एक मिनट के लिए। जब एक मिनट के लिए बिल्कुल अच्छे से ये उबल जाएगा तो हमारी एक तार वाली चाशनी बन के रेडी हो जाएगी। अच्छा, चीनी की जगह आप चाहो तो सेम प्रोसेस आप गुड़ से भी कर सकते हो, क्योंकि बहुत सारे लोगों को चीनी नहीं पसंद, तो आप गुड़ से भी इसको बना सकते हो। आप सेम चीनी की जगह पे गुड़ डालना और पानी उतना ही डालना, उसके बाद अच्छे से चाशनी को उबाल लेना है। थोड़ा सा केवड़ा वाटर डालेंगे फ्लेवर के लिए। केवड़ा वाटर, केवड़ा एसेंस हो तो आप एक दो ड्रॉप इसके अंदर डाल दो और अच्छे से फ्लेवर आने लग जाता है उसके अंदर। और इलायची का एसेंस भी डाल सकते हो, बाद में तो हम इलायची का पाउडर डालेंगे ही। अब ये देखिए, हमने एक तार वाली चाशनी इस तरह से बना के रेडी करनी है कि हम इसको जब चेक करें तो ये एक तार इस तरह से बननी चाहिए। देखिए एक तार बन रही है ना। बस अब चाशनी हमारी बन के रेडी है तो गैस को हम बंद कर देंगे और ये जो चाशनी है ये हमें इस बेसन के अंदर डालना है, लेकिन हमें अब गैस ऑन करने की ज़रूरत नहीं है। अब हम क्या करेंगे, इन दोनों को मिक्स करके ठंडा ही करना है। अगर चाशनी एक तार वाली रहेगी फिर तो ठीक है, बिल्कुल अच्छे से ये ठंडा होने के बाद डो जैसा बन जाएगा। अगर एक तार की नहीं है तो ये बिल्कुल लिक्विड ही है, तार वाली चाशनी अगर नहीं है तो। अगर तार वाली रहेगी तो ये बिल्कुल अच्छे से डो जैसा बन जाएगा। इसके अंदर चाशनी हमने मिक्स कर दिया है। अब बिल्कुल अच्छे से इसको ठंडा करते रहना है। बीच बीच में आपने इसको चलाते रहना है। और हाँ अगर आपको मार्केट वाला कलर चाहिए बिल्कुल तो फिर फ़ूड कलर डालना होगा। यहाँ पे मैंने एक दो ड्रॉप रेड फ़ूड कलर और एक दो ड्रॉप हमने येलो फ़ूड कलर डाला है। दोनों को मिक्स करेंगे, एक अच्छा सा केसर वाला कलर बन के रेडी हो जाएगा। देखिए, अब इसको मिक्स हुए हमें ठंडा करना है मतलब कि जितनी जल्दी आप इसको ठंडा करेंगे, मैं इसीलिए मैंने पंखे के नीचे रख दिया है, गैस पे नहीं रखा तो पंखे के नीचे ये देखिए जल्दी जल्दी ये ठंडा होता जा रहा है, गाढ़ा होने लग गया है जैसे जैसे ये ठंडा होता जा रहा है। अब इसमें हम एक दो चीज़ें और डालेंगे, जैसे कि इलायची का पाउडर थोड़ा सा एक चौथाई चम्मच के करीब आप डाल सकते हैं और थोड़ा सा हम डालेंगे एक चौथाई चम्मच सौंठ का पाउडर मतलब कि जिंजर पाउडर जिसको बोलते हैं, सौंठ का पाउडर, जिंजर पाउडर आप इसके अंदर डाल सकते हो। उसके बाद हम यहाँ पे थोड़ा सा डालेंगे जायफल का पाउडर। तो जायफल को आप चाहे तो मिक्सी में पीस के या इस तरह से पाउडर बना के रख सकते हो, वो डाल सकते हो, या फिर आप छोटा सा जो कद्दूकस होता है उससे घिस के आप इसको डाल सकते हो। तो ऑप्शनल है। आप इसी तरह से जो दालचीनी है, दालचीनी का पाउडर इसके अंदर डाल सकते हो और बाकी बहुत सारी चीज़ें आती हैं जो इसके अंदर आप डाल सकते हो सर्दियों में खाने के लिए। लेकिन अभी इतनी ज़्यादा सर्दी नहीं है तो इसीलिए हम इससे ज़्यादा कुछ इसके अंदर नहीं डालेंगे। तो बस यही हम चीज़ें डालेंगे, उसके बाद इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। और आप नोटिस कर रहे होंगे कि जैसे जैसे ये ठंडा होता जा रहा है ना, आप देख सकते हो कितना गाढ़ा होता जा रहा है। ये देखिए, अब मैं आपको पाँच से सात मिनट के बाद दिखा रहा हूँ ये ये कितना गाढ़ा हो गया है, मतलब कि कितना ठंडा हो गया है ये। अभी भी ये गर्म है, थोड़ा बहुत गर्म है, मतलब जैसे जैसे इसका टेम्परेचर कम हो रहा है ये डो जैसा बनता जा रहा है। अभी ये जब बिल्कुल ठंडा हो जाएगा तो इस तरह से हो जाएगा। देखिए अभी भी हल्का सा गुनगुना गर्म है तो इस तरह से हो जाएगा। देखिए बिल्कुल इस तरह से हम हाथ लगा पाएंगे। अभी हल्का हल्का सा गर्म है तो अब इस टाइम पे हम या तो इसको बर्फ़ी की तरह सेट कर सकते हैं। आप देख सकते हो कितना ज़्यादा दानेदार है, कितना परफेक्ट है। आप इस रेसिपी को चाहे किसी पेड़े के शेप में बना सकते हो या फिर कोई लड्डू जैसा भी बना सकते हो इसको। मैंने यहाँ पे बर्फ़ी की तरह सेट किया है तो थोड़ा सा एक प्लेट में ऑयल से ग्रीस कर लिया है। अब इसको अच्छे से के ये देखिए इस तरह से, और बर्फ़ी की शेप में इसको सेट कर देंगे। ये देखिए इस तरह से, और इसको हम रख देंगे ऐसे ही दो तीन घंटे के लिए सेट होने के लिए। वैसे एक घंटा आप फ्रिज में भी रख सकते हो अगर आप चाहो तो। मैंने इसके ऊपर इस तरह से पीसेस के हिसाब से बादाम सेट किया है, तो बादाम भी आप इसके ऊपर लगा सकते हो, काजू बादाम या फिर पिस्ता बादाम आप इसके ऊपर लगा सकते हो। मैं पीसेस के हिसाब से बस सिर्फ इसके ऊपर निशान लगा रहा हूँ इस तरह कट के, काट नहीं रहा हूँ बर्फ़ी को, मतलब बर्फ़ी के पीसेस मैंने कट नहीं किए, बस सिर्फ ऊपर से इसको निशान लगा रहा हूँ ताकि जो हमारे पीसेस है बादाम बहुत अच्छे से अरेंज कर सकूँ। देखिए बिल्कुल अच्छे से अरेंज कर दिया है। अब हम इसको रख देते हैं दो से तीन घंटे के लिए ऐसे ही रूम रूम टेम्परेचर पर। तो दो घंटे के बाद हमारी जो बर्फ़ी है वो बिल्कुल अच्छे से सेट हो चुकी है और ये कट करने के लिए बिल्कुल रेडी है। तो बस सिंपल आपने इसको ऐसे ही कट कर लेना निशान के हिसाब से, जैसे जैसे आपने निशान लगाया वैसे ही हम इसको कट करके रेडी कर लेंगे और इसके पीसेस बहुत आराम से निकल के आ जाते हैं। लेकिन ये थोड़ा सा मतलब बहुत ज़्यादा ऐसे हैंडल करना थोड़ा सा मुश्किल होगा क्योंकि इसके अंदर हमने पानी ज़्यादा यूज़ नहीं किया है दानेदार रखने के लिए। अगर ज़्यादा पानी हम इसके अंदर थोड़ा सा यूज़ करते तो ये बहुत अच्छे से पीसेस सेट होते, लेकिन वो फिर बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता। और अभी ये बिल्कुल परफेक्ट है, अगर मैं तोड़ के दिखाऊं देखिए कितना परफेक्ट है, दानेदार है, बिल्कुल मुंह में घुल जाने जैसी बर्फी है।
तो दोस्तों कैसी लगी आप सभी को वीडियो? हालांकि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके जो बगल में घंटी वाला बटन है ना उसको भी जरूर दबा लेना, ताकि आप सभी को हमारी वीडियोस मिलती रहे और आगे भी मैं अपलोड करता रहूंगा वीडियो। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।